तो कहानी की शुरुआत में हमें सोमालिया नाम करके एक टापू को दिखाया जाता है। यहाँ पर कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने बहुत सारे लोगों को बंदी बना करके रखा था और इन्हीं लोगों में से एक ऐसा इंसान था जिसको इन लोगों ने बंदी बनाया था और ये लोग उसे काफी ज्यादा टॉर्चर कर रहे थे। और उसी इंसान को बचाने के लिए कुछ समय के बाद यहाँ पर एक एक्सपेंडेबल नाम करके एक टीम आती है। जब वो टीम यहाँ पर आती है तो वो लगातार इन लोगों के ऊपर फायरिंग करती है। एक एक करके सभी लोगों को मार देने के बाद ये लोग सीधा अंदर आ जाते हैं और अंदर आने के बाद ये लोग अपने आदमी को मरने से बचा लेते हैं। दरअसल ये लोग जिस इंसान को यहाँ पर बचाने के लिए आए थे वो इन्हीं का टीम का था और इस इंसान का नाम ट्रेंच था। दरअसल ट्रेंच साउथ कोरिया के एक अरबपति को यहाँ पर बचाने के लिए आया था, लेकिन यहाँ पर आने के बाद वो यहाँ पर खुद ही फंस गया। खैर अब इसके बाद ये लोग उस अरबपति को और ट्रेंच को बचा लेते हैं और धुआंधार फायरिंग करके यहाँ से निकल जाते हैं। इस टापू से बाहर निकल करके जब ये लोग जंगल के साइड में पहुंच जाते हैं तो उसी समय यहाँ पर कुछ लोग आते हैं जो इन लोगों को चारों तरफ से घेर लेते हैं। लेकिन एक्सपेंडेबल टीम में एक स्नाइपर था जो दूर से ही इन लोगों को शूट करके मार देता है और इस इंसान का नाम बिली था जो हाल फिलहाल में इनकी टीम में शामिल हुआ है। सारा मामला साफ होने के बाद ये लोग बोट के सहारे से यहाँ से भागने का प्लान बनाते हैं, लेकिन दिक्कत तब हो जाती है जब टापू के लोग इन लोगों के ऊपर फायरिंग करने लगते हैं। लेकिन तभी इनके टीम का एक आदमी प्लेन लेकर के आता है और ये सभी लोग बोट के साथ प्लेन के अंदर चले जाते हैं।
ठीक उसी समय सामने के ब्रिज पर से इन लोगों के ऊपर लगातार फायरिंग हो रही थी,
जिसके बाद ये लोग भी ब्रिज के ऊपर फायरिंग करते हैं और एक ही बार में पूरे ब्रिज को खत्म कर डालते हैं। और इसके बाद सही सलामत ये लोग प्लेन को लेकर के यहाँ से निकल जाते हैं। सबसे पहले ये लोग चाइना की तरफ जाते हैं क्योंकि उस अरबपति को ये लोग उसके घर पर छोड़ना चाहते थे। जब ये लोग उसके लोकेशन पर पहुंच जाते हैं तो यन नाम का एक इंसान था जो इनके टीम का ही था, वो इस अरबपति को नीचे ले जाने के लिए पैराशूट के साथ नीचे जंप कर देता है। मिशन पूरा हो जाने के बाद ये लोग वापस अपने शहर आ जाते हैं जहाँ पर ये लोग पार्टी करते हैं और काफी ज्यादा एंजॉय करने के बाद जब बन्नी अपने घर जाता है तो वहाँ पर उसकी मुलाकात उसके बॉस चर्च से होती है, जो बन्नी से कहता है कि तुम्हारी एक गलती की वजह से विलेना टापू पर मेरा 250 करोड़ का नुकसान हो गया और अब उसकी भरपाई तुम्हें मेरा दूसरा काम करके करनी होगी। जिसके बाद बन्नी पूछता है कि आखिर वो कौन सा काम है। यहाँ से कुछ ही दूर पर उत्तर के साइड में एक प्लेन क्रैश हुआ है। उस प्लेन के अंदर एक पेटी है जिसमें बहुत ही जरूरी सामान रखा गया है। अगर वो गलत हाथों में लग गई तो बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अपनी टीम के साथ जाओ और उस पेटी को लेकर के मेरे पास आओ। ये काम बहुत ही आसान है, इसमें तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं होगा। मैगी चैन नाम करके एक लड़की है जो तुम्हें उस घाटी तक लेकर के जाएगी। इसके बाद बन्नी जा करके उस चाइनीज लड़की मैगी चैन से मिलता है जिसको उस जगह के बारे में मालूम है जहाँ पर प्लेन क्रैश हुआ है। लड़की को देख करके बन्नी कहता है कि तुम इस मिशन पर मत जाओ क्योंकि इसमें बहुत खतरा है। जिसके बाद मैगी चैन कहती है कि खतरों से खेलना ही मेरा काम है, तुम मेरी फिक्र मत करो। कल सुबह में पाँच बजे हमें वहाँ के लिए रवाना होना है, इसलिए तैयार रहना।
यह कहने के बाद मैगी चैन यहाँ से चली जाती है। अगले दिन सुबह होने के बाद सभी टीम एक जगह पर इकट्ठा होती है और सभी लोग अपने प्राइवेट प्लेन से उस घाटी की तरफ जाने लगते हैं जहां पर प्लेन क्रैश हुआ है। कुछ समय के बाद ये लोग उस घाटी के पास पहुंच जाते हैं, लेकिन घना जंगल होने की वजह से प्लेन आगे नहीं जा सकता था, इसलिए ये लोग आगे का सफर पैदल ही तय करते हैं। यहाँ पर बन्नी बिली को स्नाइपर लेकर के पहाड़ के ऊपर के साइड में जाने के लिए कहता है, जिसके बाद बिली स्नाइपर लेकर के भागते हुए पहाड़ के ऊपर चला जाता है। ये काम इतनी जल्दी कोई और नहीं कर सकता था, इसलिए ये काम बिल्ली को कहा जाता है करने के लिए। कुछ समय के बाद बिली उस लोकेशन को ढूंढ लेता है जहां पर प्लेन क्रैश हुआ था। बिली इन लोगों को प्लेन जहां पर क्रैश हुआ था वहां पर भेज देता है और खुद पहाड़ के ऊपर चला जाता है ये देखने के लिए यहाँ पर कोई और है कि नहीं।
जब ये लोग प्लेन के अंदर जाते हैं तो इन लोगों को वो पेटी दिखाई देती है।
लेकिन वो पेटी इस समय एक छोटे से बॉक्स के अंदर बंद था, जिसके बाद बन्नी और सीजर उस बॉक्स के दरवाजे को काफी तेजी से अपनी तरफ खींचते हैं। इसके बाद मैगी चैन फौरन उस पेटी के कोड को हैक करने लगती है, लेकिन कोड हैक नहीं होता है और जिसके बाद जो एक्सप्लोजन लगा हुआ था वो एक्टिवेट हो जाता है। हर एक मिनट में कोड चेंज हो रहा था, इसी वजह से कोड को हैक करना थोड़ा मुश्किल था, लेकिन मैगी चैन अपनी पूरी कोशिश करती है और बम विस्फोट होने से पहले कोड को हैक कर लेती है।
इसके बाद ये लोग उस पेटी को ले लेते हैं और वहां से बाहर आ जाते हैं।
लेकिन बिली का अभी तक कोई जवाब नहीं आया था, इसलिए ये लोग मिल करके बिली को ढूंढने लगते हैं। ठीक उसी समय इन लोगों के सामने कुछ लोग आ जाते हैं जिन्होंने बिली को बहुत ज्यादा पीटा था और उसे पकड़ करके रखा था। यहाँ पर जो जैंग नाम का इंसान था वो भी उस पेटी को हासिल करना चाहता था। अब ये लोग बिली को नुकसान पहुंचाने लगते हैं ताकि ये लोग उस पेटी को इन्हें दे दें। बिली कहता है कि पेटी को लेकर के यहाँ से चले जाओ, इन लोगों को वो मत देना। यह सुनने के बाद जैंग बिली को गन से शूट करके मारने वाला था, लेकिन इसके बाद बन्नी उसे बचाने के लिए अपने गन्स को नीचे कर देता है। इसके बाद जेसन जा करके जैंग के आदमी को वो सामान दे देता है। जब इन लोगों को सामान मिल जाता है तो जैंग इन लोगों को नीचे बैठने के लिए कहता है। जैसे ही ये लोग नीचे बैठते हैं तो तभी जैंग चाकू की मदद से बिली के ऊपर हमला करके उसे जान से मार देता है और उसे मारने के बाद अपने प्राइवेट हेलीकॉप्टर से यहाँ से निकल जाता है। इसके बाद बन्नी भाग करके बिल्ली के पास आता है और कहता है कि तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें बचा लूंगा। मरने से पहले बिली कहता है कि मुझे आपके साथ काम करके बहुत ही अच्छा लगा। यह कहने के बाद उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद बन्नी जा करके मैगी चैन से पूछता है कि आखिर उन लोगों को वो बॉक्स क्यों चाहिए और आखिर उस बॉक्स में ऐसा था क्या। इसके बाद मैगी चैन बताती है कि उस पेटे के अंदर एक कंप्यूटर है और कंप्यूटर के अंदर एक ब्लू प्रिंट है। दरअसल जब रशियन का युद्ध हुआ था तो उन्होंने पांच टन प्लूटोनियम का हथियार एक खदान में छुपा दिया था। रशियन की मौत हो जाने के बाद किसी को भी नहीं पता था कि पांच टन प्लूटोनियम उन्होंने कहां पर छुपा करके रखा है, लेकिन उस कंप्यूटर के अंदर जो ब्लू है उसके अंदर पूरी जानकारी है और इसी वजह से अब उन लोगों को प्लूटोनियम हथियार हासिल करने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। इसके बाद ये लोग बिली की लाश को दफना देते हैं और इसके बाद बन्नी कहता है कि हम उन्हें जरूर रोकेंगे, उन्हें ढूंढेंगे और अपने दोस्त का बदला लेंगे। इधर हम जैंग को देखते हैं जो उस खदान में आता है जहाँ पर खुदाई करके ये लोग प्लूटोनियम को ढूंढ रहे थे। खदान के अंदर खुदाई करने के लिए इन लोगों ने आसपास के गांव से कुछ मजदूर को पकड़ करके लाए थे और उन्हीं से सारा काम ये लोग करवा रहे थे। जब मजदूर काम करने के लिए इनकार कर देते थे या थक जाते थे तो ये लोग उन्हें गन से शूट कर देते थे। अब उस कंप्यूटर के अंदर ब्लूप्रिंट के जरिए इन लोगों को मालूम चल जाता है कि प्लूटोनियम को कहां पर छुपा करके रखा गया है। दरअसल इस समय प्लूटोनियम की कीमत कई अरबों में था, इसी वजह से इन लोगों को हर कीमत पर प्लूटोनियम चाहिए था। जब इन लोगों को सिग्नल मिलना बंद हो जाता है तो ये लोग अपने प्लेन को वहीं पर रोक देते हैं। इसके बाद ये लोग जा करके एक वैन लेते हैं और वैन को लेकर के एक इंसान से मिलने के लिए जाते हैं। दरअसल ये इंसान भी जैंग के साथ में दो नंबर के धंधों में शामिल था,
इसी वजह से ये लोग सबसे पहले इस इंसान से मिलने के लिए आते हैं।
और जब ये लोग उस इंसान को मार करके जख्मी कर देते हैं तो इनसे पूछताछ करना शुरू कर देते हैं। उस इंसान से पूछताछ करने के बाद उस जगह के बारे में इन लोगों को मालूम चल जाता है जहां पर जैंग खुदाई कर रहा है। जब ये लोग उस जगह पर पहुंचते हैं तो वहां पर इन्हें एक छोटा सा गांव दिखाई देता है। रात हो जाने के बाद ये सभी लोग उसी गांव में रुक जाते हैं और पूरा प्लान बनाते हैं। अगले दिन सुबह में सीजर देखता है कि बाहर कुछ लोग गन लेकर के खड़े थे और जब वे लोग इन लोगों को देखते हैं तो इन लोगों के ऊपर लगातार फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। बन्नी भी अपनी टीम के साथ गन लेता है और उन लोगों को शूट करके मारना शुरू कर देता है। कुछ समय के बाद सभी लोगों का सफाया हो जाने के बाद ये लोग वैन लेकर के आगे बढ़ते हैं और काफी समय के बाद ये लोग एक छोटे से गांव में पहुंच जाते हैं जहां पर इन लोगों के ऊपर फायरिंग होने लगती है। जब ये लोग चेक करते हैं तो इन्हें मालूम चलता है कि कुछ औरतें हैं जो इन लोगों के ऊपर फायरिंग कर रही हैं। इन औरतों को लगा कि ये लोग दुश्मन हैं और इसीलिए ये लोग उन पर फायरिंग कर रहे थे। इसके बाद बन्नी इन लोगों को बताता है कि हम लोग जैंग नाम करके एक इंसान की तलाश में आए हैं। इसके बाद गांव में रहने वाली औरत कहती है कि तुम सही जगह पर आए हो। जैंग ने हमारे गांव के बहुत सारे लोगों को बंदी बना करके अपने साथ लेकर के गया है। इसी वजह से हमने अपने बहुत सारे बच्चों को छुपा करके रखा है ताकि वे लोग आकर के हमारे बच्चों को उठा करके ना लेकर के जाएं। वो औरत बन्नी को बताती है कि हर हफ्ते में उनके आदमी हमारे पास आते हैं और हमारे गांव के बहुत सारे आदमियों को उठा करके वो अपने साथ लेकर के जाते हैं काम करवाने के लिए। इस समय हमारे गांव के बहुत सारे आदमियों से जबरन खदान के अंदर काम करवाया जा रहा है। दो दिन बाद फिर से वे लोग हमारे गांव में आकर के हमारे बच्चों को लेकर के जाने वाले हैं, लेकिन बन्नी फिर भरोसा दिलाता है कि उसके रहते हुए वे लोग अब कुछ नहीं कर पाएंगे। इसके बाद बन्नी अपनी टीम के साथ इसी गांव में रुक करके जैंग के आदमियों के आने का इंतज़ार करता है। इधर हम देखते हैं कि खदान के अंदर जैंग को पाँच टन प्लूटोनियम मिल चुका है,
लेकिन अब उस प्लूटोनियम को निकालने के लिए और आदमी की ज़रूरत पड़ने वाली थी।
जिसके बाद जैंग अपने आदमियों को फिर से गांव में भेजता है कुछ आदमियों को लाने के लिए। उसके आदमी लोग गांव के अंदर आकर के मजदूर और बच्चों को ढूंढने लगते हैं, लेकिन इस बार बन्नी अपनी टीम के साथ गांव में पहले से ही मौजूद था, जो इन लोगों के ऊपर हमला कर देता है और एक साथ मिल करके जैंग के सभी आदमियों का ये लोग खात्मा कर देते हैं। जब आदमी नहीं आते हैं तो ये लोग बाकी के मजदूरों से ही सारा प्लूटोनियम बाहर निकलवाते हैं और जब सभी मजदूर मिल करके प्लूटोनियम को बाहर निकाल देते हैं तो ये लोग बंकर के अंदर सभी मजदूर को धक्का दे करके उसे बंद कर देते हैं। जैंग के आदमियों के द्वारा सारी जानकारी बन्नी हासिल कर लेता है, जिसके बाद बन्नी अपनी टीम के साथ उस बंकर के पास जा रहा था ताकि वो जैंग को मार करके अपने दोस्त के बदले को पूरा कर सके और उसे मारने के बाद वो सारे प्लूटोनियम को हासिल कर लेगा। ये लोग प्लेन को लेकर के सीधा खदान के अंदर ही घुस जाते हैं,
लेकिन जैंग अपने आदमियों के साथ सारे प्लूटोनियम को लेकर के पीछे के रास्ते से बाहर आ गया था।
बाहर आ जाने के बाद वो एक बटन दबाता है, जिसके बाद खदान के अंदर एक धमाका होता है, जिसकी वजह से पूरा खदान नीचे गिरना शुरू हो गया था। ये लोग बाहर भाग पाते उससे पहले सारा खदान नीचे गिर जाता है और रास्ता भी ब्लॉक हो जाता है। काफी समय तक ये लोग इंतजार करते हैं और अलग अलग प्रकार से जुगाड़ बनाते हैं, लेकिन किसी भी प्रकार से इनकी हेल्प नहीं होता है। काफी समय बीत जाने के बाद अचानक से सभी पत्थर टूटने लगते हैं, क्योंकि इनके ही टीम का एक बंदा एक मशीन लेकर के यहाँ पर आकर के पहुंच चुका था और उसका नाम ट्रेंच था, जो अपनी टीम की हेल्प करने के लिए यहाँ पर आया था। रास्ता साफ हो जाने के बाद ये लोग सभी मजदूर को सही सलामत बाहर निकालते हैं, जिसके बाद सभी मजदूर वाले जा करके अपने परिवार से दोबारा मिल पाते हैं। बन्नी के पास चर्च आता है और कहता है कि हमें साथ मिल करके उन्हें प्लूटोनियम ले जाने से रोकना होगा। चर्च अपने साथ हेलीकॉप्टर लेकर के आया था, इसी वजह से ये लोग दूर के रास्ते को जल्दी से तय कर लेते हैं और पहले से ही सामने जा करके ये लोग गन लेकर के खड़े हो जाते हैं। जैसे ही जैंग अपनी टीम के साथ यहाँ पर आता है तो ये लोग लगातार उसके ऊपर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। इसके बाद जैंग अपनी टीम के साथ प्लूटोनियम को छोड़ करके यहाँ से भागने लगता है, लेकिन ये लोग एक एक करके उनके आदमियों को ढूंढ रहे थे और उन्हें खत्म कर दे रहे थे। जेसन की फाइट जैंग के बॉडीगार्ड से हो रही थी, जो उसका खास आदमी है। जेसन बड़े ही आसानी से उसके आदमी को मार देता है। इधर जो बन्नी था वो जैंग को पकड़ने के लिए उसके पीछे आता है, क्योंकि चर्च ने पहले से ही कहा था कि वो जैंग को जिंदा पकड़ना चाहता है। जिसके बाद बन्नी और जैंग के बीच में काफी जबरदस्त फाइट होती है और इस फाइट के दौरान बन्नी जैंग को बहुत मारता है। हालांकि बन्नी भी इस फाइट में काफी पिटता है, लेकिन वो जैंग से हारता नहीं है, बल्कि उसे हरा देता है और आखिरी में वो जैंग को चाकू से जान से मार देता है, क्योंकि वो जैंग को जिंदा चर्च के हवाले नहीं करना चाहता था। बन्नी को पता है कि सीआईए की टीम से वो दोबारा आजाद हो जाएगा, इसी वजह से बन्नी उसे जान से मार देता है। मिशन समाप्त होने के साथ साथ ये कहानी भी यहीं पर समाप्त हो जाती है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का दिल से शुक्रिया।